नमस्कार, Good Morning TV में आप सभी का बहुत स्वागत है। और कला साहित्य को लेकर आज हमारे साथ एक ख़ास मेहमान जुड़े हुए हैं। दिल्ली से हैं, हिंदी साहित्य के समालोचक के रूप में काफ़ी विख्यात हैं, प्रख्यात हैं, कलाविद के तौर पर जाने जाते हैं Dr Jyotish Joshi जी। एक कार्यक्रम में उनका Rewa आना हुआ है और अब वो हमारी पकड़ में हैं। अब उनसे हम कला और साहित्य के विषय पर बहुत सारी बातें करेंगे, जो आज के हाहाकारी दौर में, जो इंटरनेट का दौर है, उसमें साहित्य का क्या स्थान है, समाज और साहित्य को लेकर जो बातें हो रही हैं उसमें साहित्य कहाँ है, और पत्रकारिता पर भी हम बात करेंगे क्योंकि आपने पत्रकारिता के लिए पुस्तकें भी लिखी हैं और पहले अखबारों के लिए लिखा भी करते थे। हमारे खास प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी जी जी, धन्यवाद।
सर, जानना चाहेंगे कि आज के अ, समाज और साहित्य को लेकर कहा जाता है कि साहित्य समाज का दर्पण है, लेकिन समाज और साहित्य का संतुलन बिगड़ गया है। आप क्या मानते हैं, एक समालोचक के तौर पर कैसा महसूस करते हैं?
नहीं, ये बात आपकी सही है। समाज में साहित्य की भूमिका होती है और ऐसे अनेक दौर आए हैं जब समाज की दिशा निर्धारित करने में साहित्य की भूमिका रही है। तो समाज ने भी सत्कार किया है साहित्य का। लेकिन पिछले 25, 30, 35 वर्षों से ये कड़ी टूट सी गई है। तो ये कड़ी टूटने में दोनों कारण हैं। एक तो ये कि ऐसे लेखकों का अभाव हो गया है जो समाज को उसके आईने में देखे, सामाजिक जीवन के संघर्षों को देखे, महसूस करे और लोगों की अपेक्षाओं पर खरा उतरते हुए ऐसा कुछ लिखे जिसमें पठनीयता हो। तो यह तो लेखकों की अपनी निजी कमी है। और दूसरा ये हुआ है कि अपनी भाषा संस्कृति को लेकर लोगों में एक उदासीनता पैदा हुई है और लोग पढ़ने से दूर हो गए हैं। तो इस स्तर पर कह सकते हैं कि एक तरफ तो लेखक वह नहीं लिख पा रहे हैं जो लोगों को पढ़ने की ओर प्रेरित करे, और दूसरे ये हुआ है कि समाज ने बहुधा ये मान लिया है कि लिखे पढ़े होने का कोई मतलब नहीं है, दुनिया जहान के दूसरे धंधे हैं, उसी में लगे रहो। और ऐसी परिस्थिति बना दी गई है कि दोनों एक दूसरे से विघटित हैं, एक दूसरे से दूर हैं, और वही साहित्य पढ़ा जाता है जो पढ़ने के लिए विवश किया जाता है। जैसे पाठ्यक्रम में कोई किताब है या साहित्य की प्रवृत्तियों से संबंधित जो रचनाएं हैं वो पढ़ी जाती हैं। आम तौर पर बहुत अल्प मात्रा में साहित्य पढ़ा जा रहा है समाज में, और वह भी मुट्ठी भर लोग ही पढ़ते हैं जिनकी समाज में ज़्यादा बड़ी भूमिका नहीं है। तो इन चीज़ों को दूर करने के लिए एक तो लेखक को अपने अनुभव का विस्तार करना होगा और रचना के दायित्व को महसूस करते हुए उसे सामाजिक जवाबदेही का निर्वाह करना होगा और वह लिखना होगा जो कड़ी उसे टूट गई है, जो हमारी परंपरा रही है। और दूसरी तरफ हिंदी समाज के लोगों को अपनी भाषा, संस्कृति, सभ्यता और अपने मूल्यों को बचाने के लिए एक संकल्प लेना होगा और साहित्य को अपने जीवन में ले आने की दिशा में काम करना पड़ेगा। अगर यह सूरत बनती है तो साहित्य की पठनीयता भी बढ़ेगी और समाज में साहित्य की भूमिका भी बनेगी। फिलहाल तो हम उम्मीद ही कर सकते हैं, क्या होगा ये तो हम बता नहीं सकते।
सर, आपने पढ़ने की बात कही है कि पठनीयता लोगों की कम हुई है। आपने उसमें ज़्यादातर दोष उन लेखकों पर मढ़ा है कि उतना अच्छा लिखा नहीं जा सकता है, लिखा नहीं जा रहा है, पहला कारण आपने ये बताया। तो इंटरनेट का जो ये दौर है, भीषण दौर चल रहा है, हर कोई किताबों से दूर है, इंटरनेट में हर चीज़ें उपलब्ध हैं। तो ऐसे में साहित्यकारों को क्या क्या भूमिका होनी चाहिए कि किताबों से वो इतर अब इंटरनेट पर ज़्यादा ध्यान दें, या किताबों की महत्व अब भी उतनी ही है जितनी पहले हुआ करती थी?
देखिए, आपका आपका जो सवाल है वो मौजूद सवाल है, लेकिन इसमें मैं ये जोड़ना चाहता हूँ कि इंटरनेट का आविष्कार जिन देशों ने किया है और जिन देशों में हमसे अधिक इंटरनेट की प्रसार संख्या है और निर्भरता है, उन देशों का जो पढ़ने लिखने का आयतन है, उनका जो प्रतिशत है, वो इंटरनेट के आने के बाद भी कम नहीं हुआ है। न लिखने का दौर कम हुआ है, न पढ़ने की प्रवृत्ति लोगों की घटी है, न किताबों के छपने की संख्या कम हुई है। फिर क्या कारण है कि हमारे ही देश में ये सारी व्याधियाँ पैदा हो जाती हैं? इसका सीधा मतलब ये है कि हम न लिखने के प्रति गंभीर हैं, न पढ़ने के प्रति गंभीर हैं। हमको एक बहाना इंटरनेट मिल गया है कि हम झुनझुना की तरह उसे बजाते रहते हैं और नेट पर बहुत कुछ ऐसा उपलब्ध नहीं है और न हो सकता है जो आपको दिशा दे। आप इंटरनेट पर डाली गई सामग्री को पढ़ के विद्वान नहीं हो सकते। गूगल सर्च करके आप एक्सपर्ट नहीं होंगे किसी विषय के। संदर्भ और संकेत आपको मिलेंगे।
आपको रामचरितमानस पढ़ना पड़ेगा, गीता पढ़ना पड़ेगा, उनकी टीकाएं पढ़नी पड़ेंगी। ये गूगल सर्च पे और नेट पे ये संभव नहीं है। तो ये है कि हम हम बौरा जाते हैं और हमारे यहाँ बिना किसी तैयारी की सारी चीज़ें होती हैं। पश्चिम में अगर नेट आया, अगर टेलीविज़न आया और दूसरे तरह के परिवर्तन हुए समाज में, तो उसके पहले अपने को बचाने के तरीके भी खोजे गए। हम वो तरीके नहीं खोजते, हम भागने लगते हैं और चीज़ें हमारे यहाँ बिगड़ जाती हैं। ये ठीक उसी तरह से है कि हमारे देश में आज़ादी तो आई, लेकिन आज़ादी के मूल्य और मान निर्धारित नहीं हुए। लोगों को नागरिकता का पाठ नहीं पढ़ाया गया। पचहत्तर वर्ष पूरे होने को आए हैं, हमारे देश के नागरिकों को ये पता ही नहीं है कि वो प्रजातंत्र में रहते हैं और नागरिकता का एक धर्म भी होता है। स्वतंत्रता को लोगों ने स्वच्छंदता बना दिया है। जो जिस हैसियत का है वो उतना ही स्वच्छंद है। तो ये हमारे यहाँ का ये पुराना रोग है कि कोई भी आपदा आती है या सुविधा सहूलियत आती है, उसके पहले हम उसके प्रति तैयार नहीं होते और जब वो चीज़ें आ जाती हैं तो उसमें अपने को गर्क कर देते हैं।
लेखकों की ज़रूरत है, उतनी ही ज़्यादा पाठकों की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा स्पष्ट और कड़े शब्दों में आपने संदेश दिया है समाज को कि कैसे हम इस हाहाकारी दौर में भी साहित्य के साथ बढ़ सकते हैं। एक सवाल बहुत ज़रूरी और बेहद अहम माना जा रहा है सर, चूँकि आप पत्रकारिता से भी जुड़े रहे कई सालों तक और माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के लिए आपने एमए के लिए एक पुस्तक भी लिखी है साहित्य पत्रिका के नाम से, तो आपका बहुत ज़्यादा गहरा संबंध है पत्रकारिता से। आज के दौर की पत्रकारिता पर बहुत ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं, तो इससे कैसे बचा जाए और क्या ये सवाल जो उठ रहे हैं क्या उतने ही सही हैं जिस जिस तरीके से इन्हें उठाया जा रहा है?
नहीं, जो सवाल उठ रहे हैं वो गलत नहीं उठ रहे हैं। जिस तरह से जीवन के हर विभाग में अनाचार बढ़ा है, कुप्रबंधन बढ़ा है और उसकी गंभीरता नष्ट हुई है, उसी तरह से पत्रकारिता का भी हाल हुआ है। जीवन का हर क्षेत्र इससे प्रभावित है और जब जीवन का हर क्षेत्र प्रभावित है तो पत्रकारिता कैसे अप्रभावित रहेगी। असल में पत्रकारिता को चौथा स्तंभ माना गया है, ख़ासतौर पे प्रजातंत्र में, और आज़ादी के संघर्ष में पत्रकारिता का बहुत बड़ा मूल्य था और बहुत महत्व था और पत्रकारिता ने बहुत बड़ी भूमिका अदा की थी। आपको शायद ये पता हो कि हिंदी के कई बड़े अखबारों ने आज़ादी की लड़ाई में भाग लेने वाले क्रांतिकारियों को चंदा दिया, उनके भूमिगत संघर्ष में उनकी मदद की। उसमें दैनिक जागरण से लेकर स्वतंत्र भारत आज जैसे बड़े अखबार शामिल हैं। लेकिन आज़ादी के बाद मुश्किल से 20-25 वर्षों तक या उसको और आगे बढ़ा दें तो 30-35 वर्षों तक कह सकते हैं कि पत्रकारिता ने अपनी भूमिका का निर्वाह किया। उसके बाद जैसे जैसे जीवन का हर क्षेत्र गिरवी रखा गया, हमारे यहाँ उदारीकरण की व्यवस्था शुरू हुई, हमारा जो अर्थतंत्र है वो खोल दिया गया और हम एक तरह से बाजार बना दिए गए। ठीक उसी के समानांतर पत्रकारिता में भी यह स्थिति पैदा हुई और पत्रकारिता में जो संपादक नाम की संस्था हुआ करता था, तो संपादक नाम की संस्था को लगभग समाप्त कर दिया गया और उस व्यक्ति को संपादक बनाया गया जो प्रबंधन में दक्ष हो, जो मैनेजमेंट कर सकता हो, जो विज्ञापन ले आ सकता हो, जो सरकारों से मोल भाव कर सकता हो, अफसरशाही से जो पैसे की डील कर सकता हो। और इसी में एक दुष्प्रवृत्ति विकसित हुई पेड न्यूज़ की कि पैसे दीजिए और मनमाफिक खबर छपवाइए। तो इन अव्यवस्थाओं की वजह से पत्रकारिता अपनी पुरानी साख गंवा चुकी है और काम काज करने वाले अच्छे लोगों का भी अभाव है उसमें, अच्छे लोग भी नहीं हैं। पत्रकारिता का व्यवसाय संकट का व्यवसाय हो गया है, किसी को स्थायी नौकरी नहीं मिलती, मामूली पैसों पर कम पढ़े लिखे लोगों को रोज़गार दिया जाता है उसमें और दौड़ाया जाता है, दुनिया भर के काम लिए जाते हैं। तो हर स्तर पर जो पूरा अखबारी तंत्र है वो प्रभावित हुआ है और अखबार को पैसा कमाने का एक ज़रिया बना दिया गया है। उसके पीछे अब कोई मिशन नहीं है। पैसा जिस तरह से आए, जिस तरह से विज्ञापन आए, जिस तरह से सरकारों से साठ गांठ हो, जिस तरह से पेड न्यूज़ के आधार पर पैसे आए, वो सब काम किया जाता है अखबारों के ज़रिए। और ऐसे में फिर हम कैसे उम्मीद करेंगे कि पत्रकारिता अपने पुराने दौर को याद करते हुए प्रभावी भूमिका में आएगी, समाज के निर्माण में अपना रोल अदा करेगी। वो चीज़ें बहुत पीछे छूट गई हैं। तो जब तक संपादक नाम की संस्था की बहाली नहीं होती, जब तक योग्य लोगों को अखबारों में भरा नहीं जाता, उनकी नौकरियाँ स्थायी नहीं की जाती, और जब तक अखबार को पैसा कमाने के धंधे से अलग नहीं रखा जाता, तब तक मुझे नहीं लगता कि पत्रकारिता कोई बहुत महत्वपूर्ण भूमिका समाज में निभाने वाली है और उससे कोई जनमत बनने वाला है। इसलिए ये ज़रूरी है कि पत्रकारिता की साख बरकरार रखने के लिए जो ये, यह सब दुष्प्रवृत्तियां हैं इनसे निजात पाना होगा और लोगों को भी, जो पाठक समाज है अखबारों का, उन पाठक समाजों को भी यह आवाज़ उठानी पड़ेगी कि आप अपने मानक को बनाइए, पुराने दिनों में लौटिए, तब तो हम पढ़ेंगे, नहीं तो आपका बहिष्कार करेंगे। उस बहिष्कार का एक बड़ा कारण तो ये भी है, और ये होना चाहिए बहुत सारे अखबारों के साथ, कि इन अखबारों ने हिंदी भाषा को नष्ट कर दिया है। बिना अंग्रेजी शब्दों के न कोई लेख होता है, न कोई खबर होती है। एक दौर था कि हिंदी अखबारों को पढ़कर लोगों ने हिंदी सीखी, अपनी शब्द संख्या बढ़ाई, बहुत सारी चीज़ों की समझ प्राप्त की, और आज हालत ये है कि आप सचेत न हो तो आपकी हिंदी भ्रष्ट हो जाएगी। तो ये ज़रूरी है कि पत्रकारिता एक एक प्रभावी स्रोत है हमारे समाज का, हमारी व्यवस्था का। वो सत्ता के प्रति प्रतिरोध तो है ही, सामाजिक जीवन का प्रहरी भी है। तो इ, इ, इस भूमिका में पत्रकारिता को अपने को ले आना पड़ेगा, तभी पत्रकारिता जीवित रहेगी और उसकी एक एक कारगर भूमिका समाज में बन सकेगी।
शायद इतने कड़े और साफ शब्दों में आपको पत्रकारिता के आज के इस दौर की बातें किसी ने न बताई हों। पूरा चिट्ठा खोल दिया है कि क्या पत्रकारिता की दुष्प्रवृत्तियां हैं, किस तरह से पत्रकारिता अपने इस दौर में पहुंच गई है जहां उस पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। एक टीवी के बहुत बड़े पत्रकार कहते हैं कि टीवी देखना छोड़ दीजिए, बहुत सारी चीज़ें अपने आप सॉल्व हो जाएंगी। तो आपका भी बयान कुछ उन्हीं से ओतप्रोत नज़र आया। वो भी यही कहते हैं कि पाठक की अब जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ गई है, पाठक बनना ज़्यादा जिम्मेदार हो बन गया है या दर्शक होना ज़्यादा जिम्मेदार हो गया है कि वो कौन से चैनल देखें जहां पर उन्हें सही और सटीक खबरें दिखाई जाएं। सर, एक आखिरी सवाल ये है कि युवा पीढ़ी जो लगातार हम इंटरनेट पर बात कर रहे थे, तो एक बार युवा की बात करना ज़रूरी है कि युवा पीढ़ी को कैसे आकर्षित किया जा सकता है हिंदी साहित्य को लेकर, जबकि पूरा वैश्वीकरण हो चुका है, वो बाहर का भी संगीत सुनता है, बाहर का भी साहित्य देखता है, तो हिंदी के प्रति कैसे जागरूकता या आकर्षण कैसे पैदा हो? आजकल बहुत सारे लोग अच्छा काम कर रहे हैं, चाहे मंच मंचीय कविता का पाठ हो, कुमार विश्वास हैं, नीलोत्पल मृणाल है, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं लोग। तो क्या इसके साथ ही आकर्षित किया जा सकता है कि कुछ और ऐसे हैं मानक जिन पर युवाओं को आकर्षित किया जाए साहित्य के प्रति?
देखिए, ऐसा ऐसा कोई हथियार नहीं है जिसे युवा को हम आकर्षित करें, क्योंकि हम युवा भारत के दौर में हैं और बहुत बड़ी आबादी युवा, युवाओं की है। उनको खुद ही अपने में संस्कार विकसित करना पड़ेगा। वो दुनिया की हर भाषा जाने, हर गीत संगीत से प्रेम करें, लेकिन अपनी अपनी जड़ को न भूलें, अपनी भाषा को न भूलें, अपने साहित्य को, अपनी संस्कृति और अपने जो मूल्यमान हैं जीवन के, उनको न भूलें। तो मेरा ख्याल है इस दिशा में कुछ कारगर हो सकेगा। और एक बड़ा बड़ा कारण इसमें यह भी है कि एक जो आपाधापी वाली व्यवस्था है हमारे देश में, हर युवा को लगता है कि उसके पास रोज़गार नहीं है, रोज़गार की कोई निश्चित दिशा नहीं है, नौकरियाँ कम हो रही हैं। तो हर व्यक्ति इस उपक्रम में लगा रहता है कि उस, उसे किसी भी तरह से रोजी रोज़गार मिले, और युवा वह काम करना ज़्यादा पसंद करता है जिसमें उसके काम मिलने की गारंटी हो। तो जीवन की प्राथमिकताएं इस कदर बदल गई हैं, जहाँ रोजी रोटी का सवाल आ, आ, आ जुड़ता है, जहाँ सवाल अस्तित्व का होता है, फिर वहाँ भाषा और संस्कृति और साहित्य का चुनाव बड़ा कठिन हो जाता है।
और यही कुछ भाव रहे हैं कि सबसे पहले तो युवाओं के सपनों को पंख दिया जाए, रोजी रोटी की व्यवस्था हो, तब जाकर साहित्य और समाज की चिंता उनके मन में आएगी और साहित्य को वो अच्छे से ले पाएंगे। सर, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और बहुत स्पष्ट और अच्छे शब्दों में एक समालोचक के तौर पर जितने भी आपने विषयों पर प्रकाश डाला है, वो बेशक हमारे समाज के जितने भी हमारे दर्शक हैं उनको मन में एक साहित्य के प्रति और समाज के प्रति एक चिंता जरूर होगी कि क्या चल रहा है इस दौर में। बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी जी जी, आपको भी धन्यवाद।
तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए, विशेष टिप्पणियों के लिए देखते रहें Good Morning TV. धन्यवाद।